आज पूरे देश में एक तरीके से जश्न का माहौल है और केंद्र सरकार इस दिन को खास बनाने में एक तरीके से लगी हुई है। 100 करोड़ लोगों को वैक्सीनेट कर दिया गया है पूरे देश की जहां तक बात है तो। और भाजपा के लोग जगह-जगह जा रहे हैं, लोगों को धन्यवाद दे रहे हैं, टीकाकरण केंद्र में जा रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता जी हैं। बन्ना गुप्ता जी, देश एक तरीके से खुशी मना रहा है कि 100 करोड़ लोगों को दोनों डोज मिलाकर पड़ चुका है। आप किसी टीका केंद्र, केंद्र पर नहीं गए किसी को धन्यवाद बधाई देने के लिए।
देखिए, मुझे ये समझ में नहीं आता है कि जब प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि आपदा को अवसर बनाओ और अवसर को उत्सव बनाओ, तो मुझे ये समझ में आया था कि आपदा को अवसर बनाने की उनकी एक व्यापक सोच है कि लोगों से ताली बजवाया, थाली बजवाया और अगरबत्ती मोमबत्ती जलवाया, तो लोगों में एक संवाद पैदा किया और सेंटिमेंट से अपने को जोड़कर लोगों से सियासत करने का काम किया। अच्छी बात है, राजनीति करते हैं, लेकिन मुझे ये नहीं समझ में आया कि जब आपदा को अवसर और अवसर उत्सव जो है, मातम को उत्सव कैसे मनाना है। जिसके घर में चीख पुकार हो रही है, लोग मर रहे हैं, एक एक घर के तीन तीन चार चार लोग मर जा रहे हैं, उसको मैं कैसे कहूँ कि भाई हमको जो है उत्सव मनाना है। मन तो मेरा भी करता है झूमू नाचू गाऊं मैं, आज़ादी की स्वर्ण जयंती वाले गीत सुनाऊं मैं, लेकिन सरगम वाला वातावरण कहाँ से लाऊं मैं, मेघ मल्हारों वाला अंतर्करण कहाँ से लाऊं मैं। मुझे भी मन करता है खुश होने का, लेकिन आप मुझे ये थ्योरी तो बताइए कि जिसके घर में चार लोगों की मौत हुई है उसके घर में जाके हम कैसे करके ताशा और बाजा बजाएं, ये हमको बताना होगा।
आपके कहने का मतलब है कि 100 करोड़ टीकाकरण हुआ, ये जश्न मनाने का विषय नहीं है।
ये जश्न मनाने का विषय नहीं है। मैं, मैं ये कह रहा हूं कि अभी सजग होने का विषय है। ये देर ही सही, लेकिन चलिए कम से कम मोदी जी को समझ में आया कि वो साइलोज की जगह आप पीएससी प्लांट पर सोच रहे हैं। तो मुझे तो लगता है कि वो कहते हैं ना कि मनाओ जश्न बहारा इस एहतियात के साथ, मनाओ जश्न बहारा इस एहतियात के साथ कि इसकी लौ से किसी का घर न जले। अरे ऐसा जश्न मत मनाइए कि आने वाले समय में फिर कोरोना फैल जाए। आप अभी तक हम कोरोना से मुक्त नहीं हुए हैं, तीसरे लहर और कहर से हमको भयभीत होने की जरूरत है, उसके विरुद्ध लड़ने के लिए हमको अपने को तैयार करने की जरूरत है। ये उत्साह उमंग मनाने का समय नहीं है। ये कैसा उत्साह उमंग मना रहे हैं? ये तो वही उत्साह उमंग मना रहे हैं कि लगता है कि टाइगर हिल पर कब्जा किया और देश के सैनिकों को शहादत देनी पड़ी और भाजपा के लोग कहते हैं कि हम उत्साह उमंग मनाएंगे। अरे भाई, कहीं आपने भूल किया, चूक किया, कहीं आपने नमस्ते ट्रंप को आ, आमंत्रित किया है और आपने जो है विदेश से जो है कोविड को आमंत्रित किया है और स्प्रेड कराया है इस देश में। यदि आप उसी समय सजग होते, आपकी खुफिया एजेंसी देश के प्रधानमंत्री नमस्ते ट्रंप छोड़कर वायुयान को बंद करने का काम करते, उस समय यदि लॉकडाउन करने का काम करते, उस समय रणनीति बनाने का काम करते, तो देश में आज लाखों लाख लोग नहीं मरते। इसके लिए प्रधानमंत्री जी को सार्वजनिक रूप से माफी मांगनी चाहिए इस देश से।
देखिए, बहुत बड़ी बात बन्ना जी ने एक तरीके से कह दी, लेकिन एक सवाल बन्ना जी ये बनता है कि चलिए ठीक है, आपके नज़र में ये खुशी का समय नहीं है, आ, तैयारी करनी चाहिए क्योंकि अभी रसिया में भी स्प्रेड हो रहा है नए तरीके से, फिर इसका हो रहा है। आपका ये आपने अपनी अपनी बात रखी, लेकिन आप एक बताइए कि झारखंड में ही जो हेल्थ सिस्टम है, आप 108 एम्बुलेंस आपने देखी होगी कि जब कोविड का दौर चला तो उसका किस तरीके से इस्तेमाल हो रहा था। सक्शन मशीन काम नहीं कर रहा है आपके 108 एम्बुलेंस में, उससे जुड़े हुए लोगों को 5 महीने से पेमेंट नहीं मिल रहा है। आप अपनी कमी तो नहीं देख रहे हैं, केंद्र सरकार की कमी आपको दिख रही है।
नहीं, निश्चित तौर पर हम तो ये मानते हैं कि निंदक नियर राखी आंगन कुटी छवाए बिन साबुन पानी बिना निर्मल करे सुहाए। तो मुझे तो इस बात की खुशी है कि जो लोकतंत्र में चौथा स्तंभ है वो अंतिम पायदान पे खड़े व्यक्ति की अभिव्यक्ति और उसकी स्वतंत्रता और उसके अधिकारों की बात कर रहा है, तो मैं तो आपके प्रति बहुत प्रसन्नचित हूँ। लेकिन मैं ये जरूर कहूँगा कि एक कहावत भी है कि सर मुड़ाते ओले पड़ गए। जैसे ही सरकार, नई सरकार का गठन हुआ, गठन होने के एक महीना के उपरांत ही ऐसा वैश्विक संकट आ गया कि जो वैश्विक संकट केवल और केवल हम लोगों को विवश किया कि जान माल की सुरक्षा के लिए हम सारे लोग एक ही विषय पर सोचने लगे। और जो पाँच साल पूर्व में जो सरकार चली और जो इसको डबल इंजन की सरकार कहते थे, फुल मेजोरिटी की सरकार कहते थे, उस सरकार की कमी खामियों को हम ओवरनाइट ठीक नहीं कर सकते थे, लेकिन हमने उस दिशा में बहुत कारगर कदम उठाए हैं। ये सही है कि अभी तक हम स्वास्थ्य की दिशा और दशा में बहुत अमूलचूल परिवर्तन नहीं किए हैं, लेकिन उसकी व्यवस्था में आंशिक परिवर्तन आपको दिख रहे हैं। और हम ये आश्वस्त करेंगे कि हम माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में समृद्ध झारखंड, स्वस्थ झारखंड की परिकल्पना को साकार करेंगे और जो कमी खामी आएगी उस कमी खामी को दूर करने के लिए हम वचनबद्ध हैं।
बहुत बढ़िया। देखिए, बन्ना जी कह रहे हैं कमियां हैं, खामियां हैं, और हम इसका स्वागत भी करते हैं और कमियों को दूर भी करेंगे। 2 साल निकल गए ये इन चीजों को सुनते सुनते, अब देखना है कि कब तक ये बेसिक कमियां एटलीस्ट दूर होती हैं, क्योंकि वैक्सीनेशन की बात थी और अभी पिछले दिनों इन्हीं के विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण सिंह ने सारे डीसीज को पत्र लिखा कि कम से कम पर डे 3 लाख वैक्सीनेशन सुनिश्चित कराना है। मतलब स्वास्थ्य महकमा समझ रहा है कि वैक्सीनेशन के मामले में हम पीछे हैं और उस पर स्पीड अप करने की जरूरत है। लेकिन बन्ना जी की अपनी एक दलील है कि आज जिस 100 करोड़ वैक्सीनेशन के नाम पे जश्न मनाया जा रहा है वो एक्चुअली जश्न मनाने का विषय नहीं होना चाहिए, तैयारी करनी चाहिए कि आगे थर्ड वेव न आए। राजेश कुमार सिंह, ETV Bharat, रांची।